देखिए, ये आरोप नहीं है। शुरू में हो सकता है माननीय मुख्यमंत्री जी सलाह दिए होंगे, काहे कि माननीय मुख्यमंत्री जी उनको मुख्यमंत्री भी बनाए, तो हो सकता है सलाह दिए होंगे कि भाई ठीक है, आप नहीं चला पाएंगे तो मर्ज कर लीजिए, लेकिन अगर वो चलाने में सक्षम है तो कोई जोर जबरदस्ती थोड़ी है। अच्छे से पार्टी चलावे, एनडीए के हमारे पार्ट हैं और जहां जो आगे होगा उनके साथ बैठ करके होगा, कुछ भी होगा तो। जब सीट बंटवारे की बारी आएगी, एनडीए के तमाम हमारे नेता बैठेंगे।
देखिए, कल जीतन राम मांझी का एक बड़ा आरोप फिर से नीतीश कुमार के खिलाफ आया था। जीतन राम मांझी का दर्द एक बार फिर से झलका था उस दौड़ का, जब नीतीश कुमार से अलग होकर महागठबंधन छोड़कर एनडीए में चले आए थे जीतन राम मांझी। नमस्कार, मैं प्रशांत और आप देख रहे हैं The HD News. कल पटना में जीतन राम मांझी का एक अभिनंदन समारोह था। इस अभिनंदन समारोह में मंच पर जीतन राम मांझी अपने पुराने दिनों को याद करने लगे। पुराने दिनों को याद करते हुए नीतीश का दिया हुआ जख्म जो है उसे फिर से चर्चा में लेकर आए। नीतीश कुमार के ऊपर उन्होंने आरोप लगाया कि नीतीश हमारे पार्टी को खत्म कर देना चाहते थे। वो कहते थे कि जीतन राम मांझी से क्या पार्टी चलेगी, जीतन राम मांझी के पार्टी को विलय कर देना चाहिए जदयू में। उसके बाद जीतन राम मांझी का ये बयान जैसे ही सुर्खियों में आया, हर तरफ वायरल होने लगा। सरकार में साथ में एनडीए में शामिल हैं जीतन राम मांझी, लेकिन इसके बावजूद नीतीश कुमार के खिलाफ जीतन राम मांझी का ये बयान बिहार की राजनीति में एक नई गर्माहट पैदा कर रहा है। कहीं ना कहीं ये अंदर खाने खबर चलना शुरू हो गया इस बयान के बाद कि अभी भी एनडीए के अंदर सब कुछ ठीक नहीं है, जीतन राम मांझी और नीतीश के बीच सब कुछ ठीक नहीं है। लेकिन इन सब के बीच अपनी सरकार, अपनी गठबंधन का बचाव करते हुए नीरज कुमार बबलू का एक बयान आया है। इसमें नीरज कुमार बबलू ने जीतन राम मांझी और नीतीश दोनों का बचाव करने का प्रयास किया। जरा सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं पूरे मामले को लेकर जीतन राम मांझी और नीतीश के इस विवाद पे क्या कुछ कह रहे हैं नीरज कुमार बबलू।
सार्वजनिक मंच से नीतीश कुमार।
देखिए, ये आरोप नहीं है। शुरू में हो सकता है माननीय मुख्यमंत्री जी सलाह दिए होंगे, काहे कि माननीय मुख्यमंत्री जी उनको मुख्यमंत्री भी बनाए, तो हो सकता है सलाह दिए होंगे कि भाई ठीक है, आप नहीं चला पाएंगे तो मर्ज कर लीजिए, लेकिन अगर वो चलाने में सक्षम है तो कोई जोर जबरदस्ती थोड़ी है। अच्छे से पार्टी चलावे, एनडीए के हमारे पार्ट हैं और जहां जो आगे होगा उनके साथ बैठ करके होगा, कुछ भी होगा तो।
एक साल से ज़्यादा का समय है विधानसभा में नीरज जी, लेकिन अभी वो 25 सीटों पर दावा कर रहे हैं।
देखिए, अभी तो दावा चलेगा, एनडीए के हमारे पार्ट है, दावा करना अपना अपना काम है, लेकिन जब सीट बंटवारे की बारी आएगी, एनडीए के तमाम हमारे नेता बैठेंगे और आराम से बिना किसी प्रेशर का सीट बंटवारा होगा और जो भी सीट बंटवारा होगा वो मैक्सिमम सीट हम लोग जीतने वाले।
तो सुना आपने किस प्रकार से नीरज कुमार बबलू ने जीतन राम मांझी और नीतीश कुमार के बीच का जो ये विवाद है इसके ऊपर अपना बयान जारी करते हुए कहा कि नीतीश कुमार को ऐसा लगा होगा उस वक्त कि जीतन राम मांझी पार्टी नहीं चला सकते, तो उन्होंने सलाह दिया होगा जीतन राम मांझी को, लेकिन अगर कोई सक्षम है अपनी पार्टी चलाने में तो उसे अपनी पार्टी चलाने का पूरा हक है। और इस वक्त जीतन राम मांझी हमारे गठबंधन के एक मजबूत सदस्य हैं और वो हमारे साथ हैं। यानी कि कहीं ना कहीं ये अंदर खाने अब डर सताने लगा है एनडीए को कि कहीं ना कहीं मांझी का साथ जो है वो छूट सकता है। मैं आपको बता दूं कि जीतन राम मांझी जब से महागठबंधन से एनडीए में आए हैं, लगातार उन्हें एनडीए के तरफ से मन मुताबिक जो सीटें हैं वो ऑफर किए जाते हैं, मंत्रिमंडल में जगह दिया जाता है, उनके नेताओं को, उनको खुद केंद्रीय मंत्रिमंडल में जगह दिया गया है। लोकसभा का चुनाव एक टिकट मिला था, वो जीतन राम मांझी ने लड़कर जीत लिया। तो ये सारी चीजें जो है होने के बावजूद अब चूंकि विधानसभा का चुनाव 2025 का बाकी है, तो कुछ ख्वाहिश लगता है कि जीतन राम मांझी की जो बाकी है नीतीश के दरमियान वो अब धीरे धीरे निकलकर सामने आने लगी है। ऐसी तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिएगा The HD News के साथ। धन्यवाद।